अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम माही है। आप Knowledge With Mahi YouTube channel देख रहे हैं। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि बैंक का जो Cheque है वो हम किस तरह से फिल कर सकते हैं। बहुत सारे हमारे ऐसे बहन भाई जिनको फिल करने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो आज की वीडियो से वो हेल्प ले सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दें। सबसे पहले यहाँ पर डेट का कॉलम है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर डेट लिखेंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर आज सात तारीख है, तो मैं यहाँ पर जो डबल डी लिख रहा हुआ है ना, डबल डी में हम लिखेंगे। अगर सेवन है तो हम यहाँ पे पहले ज़ीरो लगाएंगे, उसके आगे हम सेवन लिखेंगे। उसके बाद ये आप देख सकते हैं डबल एम लिखा हुआ है, तो ये मंथ का ऑप्शन होता है। तो यहाँ पर जैसे कि जनवरी चल रहा है तो हमने फिर ज़ीरो लगाना है यहाँ पर, और यहाँ पर हमने वन लिख देना है। उसके बाद आगे चलते हैं तो ये चार दफ़ा आपको वाई नज़र आ रहा होगा। तो अब यहाँ पर हमने क्या करना है, ईयर लिखना होता है। तो हमारा ये दो हज़ार इक्कीस स्टार्ट हो चुका है, टू ज़ीरो टू वन। ये इस तरीके से हमने यहाँ पे डेट लिखनी होती है। अगर यहाँ पर ग्यारह तारीख होगी तो हम यहाँ पे ज़ीरो की जगह सिंपल ग्यारह लिख देंगे, लेकिन अगर हमारे पास वन टू नाइन का ऑप्शन आ रहा होता है तो वहाँ पे ज़ीरो लगाना होता है। इसी तरह मंथ में भी हम यही करेंगे। अगर यहाँ ग्यारह तारीख होगी तो यहाँ दूसरा महीना होगा तो हमने ज़ीरो लाजमी लगाना है, फिर हमने टू थ्री फोर जो भी मंथ है वो लिखना है, और जो ईयर चल रहा होगा वो हम यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद आपको ये ऑप्शन नज़र आ रहा है पी के आर का। यहाँ पर हमने वो अमाउंट लिखनी होती है और नंबर्स में लिखनी होती है जितने का हम Cheque देना चाह रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारे पास पे का ऑप्शन आ रहा है, तो बहुत सारे लोग इसमें गलती ये कर देते हैं कि यहाँ पर वही अमाउंट लिख देते हैं जो हमने यहाँ पर नंबर में लिखी हुई होती है। तो आपने पे पे जो है वो अमाउंट नहीं लिखनी होती, बल्कि रुपीज़ में लिखनी होती है और अल्फ़ाबेट में। तो सबसे पहले जो है हम यहाँ पे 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 आ जाते हैं। तो यहाँ पर फॉर एग्जांपल कि मैं इसको कैश का Cheque करना चाह रही हूँ, तो मैं यहाँ पर सिंपल कैश लिख दूँगी। ये आप देखें मैंने इसको यहाँ पे कैश लिख दिया। अब नीचे जो रुपीस का कॉलम है तो यहाँ पर मैंने लिखना है रुपीस के अंदर, बिल्कुल रुपीस के बराबर से ही लिखेंगे। फॉर एग्जांपल मैं फाइव थाउजेंड का Cheque दे रही हूँ, तो मैं यहाँ पर F I V E five और मैं यहाँ पर थाउजेंड लिख दूँगी। ये देखें आप, थाउजेंड रुपीज़ लिखना चाहेंगे तो रुपीज़ और ओनली भी कर देंगे तो भी ठीक है। वैसे आप रुपीज़ लिख दीजिए, रुपीज़ ओनली, ओनली के बाद आपने इस तरह से डैश लगा दिया। ये आपने यहाँ पे फिल कर लिया। उसके बाद आप यहाँ पे आप देख सकते हैं जहाँ पे ये पी के आर का ऑप्शन है। अब यहाँ पे हमने जो है वो नंबरिंग में लिखना है, ये बिल्कुल इसके बराबर से लिखेंगे हम। यहाँ पर फाइव थाउजेंड और यहाँ पर एक स्लैश का निशान डालेंगे और डैश लिख देंगे। तो ये हमारा पाँच हज़ार हमने यहाँ पे लिख दिया और यहाँ पर हमने अल्फ़ाबेट में लिख दिया फाइव थाउजेंड रुपीज़ ओनली। और हम अगर कैश का Cheque दे रहे हैं तो कैश का Cheque यहाँ पर हम कैश लिख देंगे और यहाँ पे सिंपल हम डेट डाल देंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ये मेरा बैंक al habib का Cheque है, मगर इसका कोई मसला नहीं है, आपका किसी भी बैंक का Cheque हो तरीक़ेकार सेम ही रहता है। यहाँ पर सिग्नेचर का ऑप्शन है, सिग्नेचर में हम यहाँ पर सिग्नेचर कर देंगे, जैसे फॉर एग्जांपल ये मैं अपना सिग्नेचर, जो भी आपका सिग्नेचर है वो आपने यहाँ पे सिग्नेचर कर देना है। अच्छा, यहाँ पर जो हमने कैश लिखा है, अगर हम किसी को भी ये कैश का Cheque दे देते हैं और उससे मिसप्लेस हो जाता है, कोई और उठा लेता है, तो वो इसी ब्रांच में या बैंक al habib की किसी भी ब्रांच में जाके उसको कैश विड्रॉ करा सकता है। तो ये थोड़ा सा रिस्की होता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर, आप देख रहे हैं ऊपर, अगर मैं यहाँ पर दो क्रॉस लगा देती हूँ तो उसका मतलब ये होगा कि ये कोई भी, मतलब ये कोई भी जो है वो अपने अकाउंट में डलवा सकता है, कैश नहीं निकलेगा, इससे अकाउंट में चला जाएगा। तो इससे एक ये थोड़ा सा रिस्क में फैक्टर कम हो जाता है कि फिर हमें पता चल जाएगा कि हमारा Cheque जो है वो किस अकाउंट में क्रेडिट हुआ है। अगर हम कैश की जगह पर जो है यहाँ पर हम किसी को पे करना चाह रहे हैं और उनका अकाउंट है, तो वो चाहे किसी भी ब्रांच में हो, हम उनका यहाँ पर नाम लिख देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे ये Cheque मोहसिन अली को देना है, तो मैं यहाँ पर मोहसिन और उनका नाम पूरा यहाँ पर मोहसिन अली लिख दूंगी। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इसको क्रॉस नहीं करूँगी तो यहाँ पर मोहसिन अली पाँच हज़ार का जो Cheque है वो मेरी ब्रांच में जाकर या बैंक al habib की किसी भी ब्रांच में जाकर वो इसको कैश करवा सकते हैं। तो सिर्फ और सिर्फ मोहसिन अली ही ये Cheque क्रेडिट कर सकते हैं और कोई क्रेडिट नहीं कर सकता। इसके अलावा अगर मैंने यहाँ पर इसको क्रॉस कर दिया तो मोहसिन अली के अकाउंट में जाएगा ये। अब चाहे उनका बैंक al habib में अकाउंट हो, meezan में हो, किसी भी बैंक में हो, तो मोहसिन अली के अकाउंट में क्रेडिट होगा, फिर वो कैश नहीं विड्रॉ कर सकेंगे। तो ये जो Cross Cheque होता है इससे फ़ायदा और सिक्योरिटी हो जाती है। आपका जो, जो आपके अमाउंट है वो उनके अकाउंट में ही क्रेडिट होगा, तो इससे हम ये सेव हो जाता है। लेकिन अगर हम कैश का Cheque दे देते हैं तो उसमें थोड़ा सा रिस्क का फैक्टर आ जाता है। तो और साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ, ये हमारे अपने रिकॉर्ड के लिए होता है कि हमारा चेक नंबर देखें यहाँ पर वही आ रहा है जो यहाँ पर हमारा चेक नंबर है। अब हम अगर यहाँ पर एंट्री नहीं करते तो कभी हम भूल जाते हैं कि हमने किसको कितनी अमाउंट दी थी, तो हम यहाँ पर वो डेट लिख देते हैं कि भाई हमने सात जनवरी को दो हज़ार इक्कीस को हमने पाँच हज़ार का Cheque दिया था मोहसिन मोहसिन अली को। तो फॉर एग्जांपल कैश का दिया हो या किसी को दिया, तो अपने रिकॉर्ड के लिए आप यहाँ पर लिख के और यहाँ से आप स्लिप को निकाल सकते हैं। तो I hope कि आपको जो है वो समझ में आ गया होगा कि हम Cheque को किस तरह से फिल करते हैं और आपको नॉलेज मिली होगी। कमेंट बॉक्स में आप अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।